हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti Study Point. Allahabad University ने Non Teaching Staff की बहुत सारी vacancy निकाली है और इस वीडियो में मैं आपको सारी वैकेंसीज़ के बारे में बताऊंगी। जितने भी नोटिफिकेशन आए हैं, इन्होंने अपने हर ग्रुप की vacancy निकाली है। यहाँ पर ए, बी और सी तीनों की, ए, ए जो ए स्टैंडर्ड की है, बी स्टैंडर्ड की और सी स्टैंडर्ड की, ठीक है। इसके साथ साथ असिस्टेंट लाइब्रेरियन की भी अलग से vacancy है। तो चार इनके इकट्ठे नोटिफिकेशन हैं vacancy को लेकर और इन चारों के बारे में मैं यहाँ पर बताऊंगी। और फॉर्म भरने की मैं आपको सबसे पहले जो है स्टार्टिंग एक मार्च से शुरू हो गई है और आपकी चार अप्रैल दो हज़ार चौबीस तक रहेगी फॉर्म भरने की जो है डेट। आप एक महीना है अभी आपके पास, आप अच्छे से इस पूरे नोटिफिकेशन को पढ़कर फॉर्म जमा कर सकते हैं। यहाँ इस वेबसाइट पर अगर आप जाएंगे तो इस वेबसाइट पे आपको पूरा ये नोटिफिकेशन भी देखने को मिलेगा, साथ ही साथ इसी वेबसाइट पे आप फॉर्म भी भर सकते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए असिस्टेंट लाइब्रेरियन की vacancy है, इनके टोटल पद जो हैं यहाँ पर चार देखने को आपको मिलेंगे। ये देखिए ये हैं पूरे चार पद असिस्टेंट लाइब्रेरियन के और चार ये Group A की vacancy है देखिए है, और चार पद है। ये चार पद में तीन अनरिजर्व है, एक ओबीसी की vacancy है। और इसमें देखिए इसके साथ साथ फीस आपको बता दूं, फीस अनरिजर्व, ईडब्ल्यूएस, ओबीसी इन तीनों को दो हज़ार रुपये फीस देनी है, टोटल दो हज़ार है। एससी एसटी को एक हज़ार रुपये फीस देनी है और पीडब्ल्यूडी यानी कि फीस पर्सन विद डिसेबिलिटी जिसे दिव्यांग लोग कहते हैं उनको फ़ी कुछ नहीं, लेकिन फैसिलिटेशन फैसी फैसिलिटेशन चार्ज जो है दस सौ रुपये देना पड़ेगा, ठीक है। इसके साथ साथ यहाँ पर एक बात और है कि अगर जो बच्चे पहले से फॉर्म भर चुके हैं इसको लेकर, उन्हें भी एक फ्रेश एप्लीकेशन फॉर्म भरना पड़ेगा, सारी डिटेल कि उन्होंने फ़ीस कितनी सबमिट की, अपना पूरा एप्लीकेशन नंबर देना होगा और उसके साथ साथ आपको फैसिलिटेशन फ़ी चार्ज भी देना होगा पाँच सौ रुपये, ठीक है। यानी कि फ्रेश आपको फॉर्म फिल करना होगा पुरानी डिटेल देने के साथ। इसमें पूरा दे रखा है ये। और इसके साथ साथ मैं यहाँ पर आपको बता दूँ कि इसके लिए जो है एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रहने वाली है वो मैं आपको यहाँ पर दिखा देती हूँ, ठीक है। ये ये पूरा एक मिनट, ये तीन पन्ने का है और इसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में यहाँ पर जो है ऐसा कुछ दे नहीं रखा फ़िलहाल। मैं आपको बता दूं, अगर यूनिवर्सिटी में लाइब्रेरियन की vacancy आती है तो उसमें हमेशा पीजी मांगते हैं और प्लस पीएचडी मांगते हैं, ठीक है, या नेट हो और नेट हो, पूरी आपकी ये मांगा जाता है यूजीसी के नॉर्म्स के अनुसार। यहाँ पर ये लिखा है कि आपकी जो पूरा जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन ये होगी, तो इसमें ये लिखा भी है पूरा पीएचडी के लिए, देखिए पूरा दे रखा है। इसके साथ साथ 55% मार्क्स ही पता है पीजी के दे रखे हैं। तो इस तरह से यहाँ पर पूरा दे रखा है। अगर अगले वाले नोटिफिकेशन में दे रखा होगा तो मैं उसमें आपको बताऊंगी। अब अगले नोटिफिकेशन पे चलते हैं कि उसमें किस चीज़ की vacancy दे रखी है।
देखिए दोस्तों, ये है दूसरा नोटिफिकेशन, ये भी देखिए उसी दिन का है और Group A की, ऐसी ग्रुप बी ग्रुप सी तीनों की vacancy है। पूरी वीडियो में बने रहिएगा, सारे आपको यहाँ पर मैं नोटिफिकेशन दिखाऊंगी कि किस पे किस पे vacancy जो है किस किस से रिलेटेड है। इसमें भी पूरा दे रखा है कि अगर आपको फॉर्म जो है डाउनलोड करना है या फॉर्म भरना है तो ये इस वेबसाइट पे जाइए और ये फॉर्म भरने की डेट वही है एक मार्च से एक अप्रैल 2024 तक। फ़ीस देखिए यहाँ पर आ, कम हो गई है, पंद्रह सौ रुपये हो गई, सौ रुपये चार्ज हो गए तो सोलह सौ हो गई, या आठ सौ हो गई, सात सौ प्लस सौ आठ सौ रुपये हो गई एस सी एस टी की। और वहाँ देखिए दो हज़ार और एक हज़ार थी है ना अनरिजर्व, और ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी की देखिए यहाँ पंद्रह सौ और सौ जोड़कर, और पी डब्ल्यू डी का तो वही है सौ रुपये केवल जो इनका फैसिलिटेशन चार्ज है। इसके बाद वही बात यहाँ पर लिखी है कि those who had earlier and और on any post and where no selection have been made, मतलब उन्होंने इस पोस्ट पर पहले फॉर्म भरा था लेकिन उनका सिलेक्शन नहीं हुआ है, शायद उन्हें फ्रेश एप्लीकेशन फॉर्म देना होगा पूरी अपनी फ़ीस की डिटेल के साथ जो उन्होंने फ़ी पे की है, और फिर भी उन्हें पाँच सौ रुपये यहाँ पर फ़ीस जमा करनी होगी अगर पहले फॉर्म भरा है और आपके यहाँ पर जो जो है आपका सिलेक्शन नहीं हो पाया है। तो देखिए डेप्यूटी रजिस्ट्रार की यहाँ पर एक पद है, इसके साथ साथ डायरेक्टर कॉलेज डेवलपमेंट काउंसिल की एक पद है, इलेक्ट्रॉनिक्स शॉप इंजीनियर का एक पद है, इसके साथ साथ यहाँ पर एग्जीक्यूटिव इंजीनियर का एक पद है, इंटरनल ऑडिट ऑफिसर का एक पद है, पब्लिक रिलेशन ऑफिसर का एक पद है, साइंटिस्ट बी का एक पद है, साइंटिफिक ऑफिसर का एक पद है, सिस्टम एनालिस्ट या सिस्टम प्रोग्रामर का देखिए तीन पद हैं यहाँ पर, सिस्टम मैनेजर के यहाँ पर तीन पद हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये पद दे रखे हैं और ये देखिए पूरा इसमें इन्होंने वही सब लिखा होगा किस तरह से फॉर्म भरना है, और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अकॉर्डिंग जो आपको कैटेगरी के अकॉर्डिंग रिलैक्सेशन मिलना चाहिए वो सब इसमें रिलैक्सेशन आपको मिलेगा, डेफिनेटली मिलेगा। और ये यहाँ पर पूरा दे रखा है। इसके बाद यहाँ क्वालिफिकेशन ज़रूर दी होगी, ये देखिए क्वालिफिकेशन डेप्टी रजिस्ट्रार के लिए देखिए लिखा है कि आप 45 साल से बड़े ना हो, ठीक है। एस सी एस टी और O B C physically handicapped के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अनुसार आपको एज रिलैक्सेशन मिलेगा। ये देखिए ये है 55% आपने पीजी, पीजी में आए हो, आपके आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया हो और नाइन ईयर का आपके पास असिस्टेंट प्रोफेसर में जो अकेडमिक में असिस्टेंट प्रोफेसर के रूप में आपका जो है वो आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। या या इसमें देखिए दूसरे के साथ या है ये comparable experience in research establishment के अंतर्गत होना चाहिए, या पाँच एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपीरियंस हो पाँच साल का। इन तीनों में से एक चीज़ आपके पास हर हाल में होनी चाहिए, ये है। और पीजी तो आप किए ही हुए हों।
ठीक है, तो इसमें ये सब दे रखा है। फिर डायरेक्टर कॉलेज डेवलपमेंट के लिए भी लिखा है कि पचपन साल से आपकी उम्र ज़्यादा ना हो। इसके साथ साथ आप पीजी करे हुए हों आर्ट्स साइंस या ह्यूमैनिटीज़ में, और इसके साथ साथ पंद्रह साल का टीचिंग का एक्सपीरियंस हो, और इस एग्जीक्यूटिव की जिनने जॉब वगैरह कर रखी है उनके लिए प्रेफरेंस मिलेगा, और डिज़ायरेबल है अगर आप पीएचडी कर रहे हैं तो और अच्छी बात है। इलेक्ट्रॉनिक शॉप शॉप इंजीनियर के लिए पैंतीस साल से ज़्यादा उम्र ना हो, एमटेक आपने कर रखा हो, ये पूरी कैटेगरी लिख रखी है, ये सब इसमें दे रखा है। एग्जीक्यूटिव के लिए चालीस साल से उम्र ज़्यादा ना हो, बैचलर डिग्री सिविल इंजीनियर में बीटेक वगैरह आपने कर रखा हो, ठीक है, ये सब इसमें दे रखा है। इसके बाद ही पूरा इंटरनल ऑडिट ऑफिसर के लिए पचपन साल से ज़्यादा उम्र ना हो और कॉमर्स में आपने मतलब एम कॉम कर रखा हो। इसके साथ पब्लिक रिलेशन ऑफिसर में भी आपने क्या है ग्रेड ये पूरा है, मास्टर डिग्री कर रखी हो फिफ्टी फाइव जर्नलिज्म में फिफ्टी फाइव परसेंट के साथ, ये सब इसमें पूरा दे रखा है। आप इसको जो है वो डाउनलोड करके अच्छे से पढ़ लीजिएगा। तो इसमें ये पूरा इन्होंने दे रखा है। इसके ये लिखा है देखिए, selection will be on the based of interview of screened candidate. आप कैंडिडेट की पहले स्क्रीनिंग होगी, फिर maximum of fifteen eligible candidate will be called for one post. एक पोस्ट के सापेक्ष पंद्रह लोग बुलाए जाएंगे और पहले आपकी स्क्रीनिंग होगी, जो आप डॉक्यूमेंट जमा करेंगे उनके अकॉर्डिंग कितने नंबर किस उसको मिलने चाहिए। स्क्रीनिंग में छटने के बाद आपको एक पोस्ट के लिए पंद्रह कैंडिडेट बुलाए जाएंगे और उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू बेस पर आपका सिलेक्शन होगा। इसमें क्लियर कर दिया है इन्होंने। अब चलते हैं ग्रेड बी की vacancy पे, उसमें क्या दे रखा है वो देखते हैं। अब देखिए दोस्तों, ये यहाँ पर आ गई ग्रेड बी की vacancy. अब ग्रेड बी की vacancy में भी देखिए मैं मेन मेन बात यहाँ पर बता दे रही हूँ। जो फीस तो सेम वही है जो ग्रेड ए की में है, वही ग्रेड बी के में है। और यहाँ पर असिस्टेंट इंजीनियर सिविल की एक पद है, एक पद एंटिक्विटी मार्कर की है, कंप्यूटर ऑपरेटर के तीन पद हैं भाई, और क्यूरेटर के तीन पद हैं, हैं एक्सप्लोरेटिव असिस्टेंट के तीन पद हैं। इसके बाद इंस्ट्रक्टर फाइन आर्ट्स के एक, एक पद है, ये पूरा दे रखा है। जूनियर इंजीनियर के दो पद हैं, सीनियर ऑफिसर का एक पद है, सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट का एक पद है, स्पोर्ट असिस्टेंट या कोच के दो पद हैं। तो इस तरह से इसमें दे रखे हैं और फिर इनकी पूरी क्वालिफिकेशन भी यहाँ पर दे रखी है। आप इस वेबसाइट पे जाएंगे वही, और इस वेबसाइट पे आप सब सर्च कर लेंगे। इसमें फ़िलहाल फॉर्म आप जब भरेंगे ना तो आपको खुद समझ में आ जाएगा कि क्या क्या इसमें रिक्वायरमेंट है। असिस्टेंट इंजीनियर के लिए आपकी पैंतालीस साल से ज़्यादा उम्र ना हो, फर्स्ट क्लास डिग्री हो आपके पास सिविल आर्किटेक्चर की। इस तरह से इक्विटी मार्कर के लिए पैंतीस साल से ज़्यादा ना हो और मास्टर डिग्री एंशियंट हिस्ट्री वगैरह में आपने कर रखा हो, आर्कियोलॉजी में आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ। कंप्यूटर ऑपरेटर में पैंतीस साल से ज़्यादा आपकी उम्र ना हो और आपने graduation in science with the certificate course of computer operator, ये तो बहुत सारे बच्चे भर सकते हैं, सिंपल ग्रेजुएशन मांगा है, पैंतीस साल से आपकी उम्र ज़्यादा ना हो या आप बीसीए की हो, दो साल का एक्सपीरियंस हो आपके पास। क्यूरेटर की, इस तरह से ये vacancy पूरी इसमें दे रखी है।
तो ये यहाँ पर हो गई। अब चलते हैं, देखिए इसका इसका देखिए इसका होगा रिटन एग्ज़ाम, ग्रुप बी का जो है पूरा रिटन एग्ज़ाम होगा। और रिटन एग्ज़ाम में देखिए पूरा दे रखा है कि आपके 200 मार्क्स के 100 नंबर होंगे और दो घंटे का पेपर, 100 क्वेश्चन होंगे 200 नंबर के और दो घंटे का आपका पेपर होगा। इसमें जो है ग्रुप बी की ऑल वो group B shall come group B के टेस्ट के लिए है ये, ठीक है। लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी इन इंग्लिश के पंद्रह क्वेश्चन होंगे, हिंदी की प्रोफिशिएंसी के लिए जनरल अवेयरनेस के चालीस और relevant subject of services, account, library और जनरल एडमिनिस्ट्रेशन, इनमें से किसी किसी एक में तीस क्वेश्चन होंगे। और हिंदी इंग्लिश दोनों में आपका पेपर आएगा। आपके पॉइंट फाइव पर क्वेश्चन मार्क्स काटे जाएंगे, बहुत ज़्यादा वो है, यानी कि वन बाई टू, दो गलत होने पर एक सही प्रश्न आपका काट लिया जाएगा। तो इस तरह से इसमें दे रखा है और ये पूरा, तो ये रिटन एग्ज़ाम है ग्रुप बी का, ठीक है। अब चलते हैं ग्रुप सी की तरफ। देखिए दोस्तों ग्रुप सी में बहुत सारी vacancy है, सबसे ज़्यादा vacancy ग्रुप सी में आपको दिखाऊंगी अभी मैं। और इसकी फ़ीस Group A और बी की तरह ही है, फॉर्म जमा करने की वही डेट है। अब यहाँ पर हम आपको vacancy दिखाएं पहले, ये देखिए यहाँ पर एक vacancy तो रेयरली जैसे हिंदी टाइप की एक है, ड्राइवर की एक है, ड्राफ्टमैन कम इंस्ट्रक्टर की एक है, है लेकिन और देखिए एनिमल अटेंडेंट की तीन है, असिस्टेंट ड्राफ्टमैन की तीन है, डार्क रूम असिस्टेंट की दो हैं, डाटा एंट्री ऑपरेटर की चार हैं, ड्राफ्टमैन की दो हैं। ये देखिए इस तरह से हैं, फील्ड असिस्टेंट की दो हैं, ग्राउंडमैन वाटरमैन की दो हैं, हैं हर्बेरियम अटेंडेंट की दो हैं, इस तरह से। अब ये देखिए junior officer assistant, junior officer assistant की देखिए फोर्टी नाइन है, लाइब्रेरी लेबोरेटरी असिस्टेंट की आठ हैं, लेबोरेटरी असिस्टेंट की उन्नीस हैं, लेबोरेटरी अटेंडेंट की देखिए तीस हैं, ठीक है, लेबोरेटरी अटेंडेंट की बारह हैं, मार्कमैन मार्क्समैन की एक है। चलिए मल्टीटास्किंग स्टाफ एमटीएस की देखिए एक सौ इकतालीस हैं, नर्सिंग ऑफिसर की एक है, मेल है लेकिन मेल की है, सेल्फ प्रोफेशनल असिस्टेंट की सात vacancy है। तो मल्टीटास्किंग स्टाफ की तो एक सौ इकतालीस vacancy है। तो इतनी सारी, इसके साथ साथ फिर आगे देखिए ये हैं एक एक इन सब में है। इसके साथ साथ यहाँ पर सत्रह vacancy जो हैं वो मैकेनिक की हैं। तो इस तरह से यहाँ पर vacancy हैं। और ये देखिए पूरा, और मल्टीटास्किंग में देखिए किस किस का इन्होंने सब डिवाइस भी कर दिया, प्लम्बर, इलेक्ट्रीशियन, पंप ऑपरेटर और, और कारपेंटर की, कुक की, किचन अटेंडेंट की, हेल्प डेस्क क्लर्क की, है हाउस कीपर की, ये सब इसमें यहाँ पर इन्होंने vacancy दिखाई है तो एमटीएस के अंतर्गत। तो ये पूरा है यहाँ पर फॉर्म भरने का और पूरा दे रखा है। और ये देखिए पूरा इन्होंने बता रखा है कि कितनी कितनी इसके लिए उम्र की ज़रूरत है। इसको मैं थोड़ा थोड़ा धीरे चला देती हूँ, आप इसको आराम से रोक रोक के पढ़ लीजिएगा, जो जिसको जिस जिस सब्जेक्ट की एज और उससे रिलेटेड ये फॉर्म जो है भरना है तो इसको एक बार ज़रूर देखिएगा, नहीं तो साइट पे जाके आप डाउनलोड करके अच्छे से पढ़ लीजिएगा, जिससे कि आपको आसानी से इसके बारे में समझ में आ सके, ठीक है। और आप अच्छे से इसको पढ़कर जिस भी कैटेगरी के अंतर्गत आपको लग रहा है आपको फॉर्म भरना चाहिए तो निश्चित रूप से भरिए। अच्छी vacancy है और आपको सिर्फ एक ही पद की ज़रूरत है। आ, बहुत से लोग सोचेंगे एक एक vacancy है क्या करना, सबके माइंड में ये बात आ रही होगी कि बहुत से ये होंगे कि ये तो पहले से तय हो गया होगा, ये है वो है, तो ऐसा नहीं है। आप फॉर्म भरिए, क्या पता कि किसके भाग्य में क्या लिखा है, तो इस तरह से है। तो यहाँ पर ये पूरा लिखा है टेस्ट फॉर एमटीएस के लिए एक, एक टेस्ट होगा जिसमें सौ क्वेश्चन होंगे एमटीएस वालों के लिए, और ठीक है, तो इस तरह से क्वेश्चन होंगे पूरे एग्ज़ाम का जो भी होगा वो प्रोफार्मा आपको वो लोग बता देंगे, और इसमें भी ये लिखा हुआ है, इसको आप पढ़ लीजिएगा। तो ये काफ़ी कुछ है। अगर मैं इस वीडियो को बहुत डिटेल में बनाऊंगी तो ये काफ़ी बड़ी वीडियो हो जाएगी और बच्चे बड़ी वीडियो देखना नहीं चाहते। फ़िलहाल मेरा जो है पूरा टारगेट रहता है कि आप तक ये बात पहुँचे कि vacancy आई हुई है और कहाँ पर आई हुई है, ये बस ये बात मेरी पहुँचाने की रहती है। उसके बाद उसका आप नोटिफिकेशन डाउनलोड करके अच्छे से खुद से पढ़ के फॉर्म भरिएगा, ये आप तक पहुंच जाए कि vacancy कहीं पर आई हुई है, बिल्कुल ऑथेंटिक न्यूज़ पहुंच जाए, है ना। तो बच्चा जो है फिर अपने रास्ते ढूंढ लेता है, फिर वो कहीं ना कहीं से उसको फॉर्म भरने का तरीका भी मिल जाता है। तो पूरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी दोस्तों लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस तरह के सारे अपडेट मैं आपको देती रहूँगी। मिलूंगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।